तो दोस्तो आप YouTube पर देख सकते हैं कि बहुत सार लोग अपनी वीडियो का thumbnail में बहुत टाइप की PNG यूज़ कर रहे हैं जैसे ब्रस PNG, पेपर कट PNG या 3D लोगो वाला PNG तो यह सब आप देखके आप ही सूच रहे हैं कि कैसे आप ही इस तरह की PNG को डाउलूड करें और अपने thumbnail में यूज़ करें कि अगर आप इस टाइप की PNG होती हैं उसे अपने thumbnail में यूज़ करते हैं तो उसे thumbnail आपका बहुत ज्यादा attractive देखने में लगता है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आप से बताऊंगा कि कैसे आप इस टाइप की PNG को डाउनलोड कर सकते हो जी यहां दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसे application के लेकर आचका हूँ जहां से आप copyright free PNG images डाउनलोड कर सकते हो यहां पे आप PNG के अलाब वावववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव ज्यादा स्टूरे की जरूत नहीं पड़ेगी तो यहां पर आप सिंप्ली से डाउनलोड कर सकते हैं अपने फोन में यूज कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको आगे बाता हूंगा कि इस application को कैसे डाउनलोड करें और इस application से कैसे हम PNG images डाउनलोड कर सकते हैं तो चले हैं आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा इस application का size भी यहां पर drive proof देख सकते हो अपको यहां से install कर लेना है अच्छाट ने आपनuce को ऊनल चनल करने कुपकर क्वार आपको आप कर लेंनी करिगे तो कुछ चीड तरीकिक आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा अब देखने मिलेगा तो यहाँ पे आपको एक search बार का option मिल रहा है तो यहाँ पे अगर आपको किसी भी type का images चाहिए तो आपको यहाँ पे search कर लेना है तो मालने जिए कि मुझे YouTube related जो subscribe button होता है उसे download करना है तो बस आपको यहाँ पे subscribe search कर लेना है जैसे आप search करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत type की subscribe button आपको देखने को मिल जाएंगी तो यहाँ से आपको जो भी images चाहिए आपको यहाँ पे select कर लेना है तो मैं यहाँ से एक select कर लेता हूं जैसे select करेंगे तो कुछ चीज तरीके का interface आप सभी के सामने खुलेगा तो वहाँ पे आपको उस images के उपर लिखा होगा free download तो जैसे आप उस free download पे click करेंगे तो वहाँ पे आपको एक और option मिलेगा जहाँ से आपको उस image का साइज है उसे select करना होता है तो बस आपको उस image का साइज है इसे select कर लेना है तो जैसे आप उस image का लेना है I am not robot जैसे आप वहां पर I am not robot पर select करेंगे क्योंकि हम लोग human हम रोबोट नहीं है हम select करेंगे कि I am not robot जैसे select करेंगे तो आपको बहुत सारी images देखने को मिल जाएगी वहां पर आपको verify करने के लिए कहेंगे तो वहां पर आपको लिखा होगा कि कि आपको किस image को select करना है तो आपको उस image को select करके आपको verify कर लेना है दोस्तों जैसे verify कर लेंगे तो वह image है जो automatic आपके mobile phone में download हो जाएगा तो इस तरीके से जो है आप याप images पेंज images download कर सकते हो दोस्तों मैं आपको बदा दूसर्फ आप यहांसे इमेज ही नहीं आप यहांसे अपनी विडियो के लिए वाल पेपर या किसी भी टाइप की जो है image photo डाउनलोड कर सकते हो महीं दोस्तों अगर आपको अपने वीडियो के लिए कोई वीडियो क्लिप चाहिए तो आप वीडियो क्लिप भी डाउनलोड कर सकते हो जैसे सब्सक्राइब वाला होता है वीडियो क्लिप उसे डाउनलोड कर सकते हो या लाइक वाला वीडियो क्लिप ह नहीं पड़ेगा जब आप उसे यूट्यूब पे अप्लोड करेंगे तो तो दोस्तों आपके ये एप्लिकेशन कितना ज्यादा यूस्फुल लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और आपने दोस्तों को भी इस वीडियो को जरूर सेर किरेजिएगा जो लोग आपी को मिले तो चले हैं तो मेलते हैं किसी नए वेडियो में